चांसी में आर्टियो की टीम कमर्शिल गाड़ियों की चेकिंग कर रही थी इन लोगों ने निजी वहनों के साथ साथ रोडवेज की बसों से भी वस्रूली शुरू करती हाईवे से गुजरने वाली हर गाड़ी को इन लोगों से दोचार होना पड़ रहा था लेकिन अचाना कि किसी को इन पर शक हो गया उसने मौके पर पुला ली मौके पर पहुँची पुलिस ने भी अध्यकारियों को सलामी ठोकी लेकिन पुलिस के चंद सवालात में ही सारा मामला खुल गया दसल चेकिंग के नाम पर वसूली कर रहा है ये लोग कोई आर्टियो अधिकारी नहीं बलकि शातिर बदमाश थे जो कि फर्जी तरीके से आर्टियो अधिकारी बनकर लोगों से पैसे ठग रहे थे नमस्कार मैं हूँ मौहमद आसिफ दुलार और आप देख रहे हैं न्यूस टाइम नीशन चांसी के मौरानीपुर कोतवाली पुलिस ने तीन लोगों को गिरफतार किया है ये तीनों हाईवे पर फर्जी आर्टियो अधिकारी बनका चेकिंग कर रहे थे इनके पास से मिली कार पर भी आर्टियो विशेज जांच लिखा हुआ था इन लोगों ने अधिकारीयों की तरह ही पुरभ भौकाल भरा रखा था छोटी कॉमर्शल गाड़ियों के साथ साथ इन लोगों ने रोडवेस बस और निजी बसों से वसूली शुरू कर दी को फोन कर सारी जानकारी दी बस्के मालेक ने तुरंत ही इस बात की शिकायत पूलिस से कर दी कुछ देर में ही पूलिस भी मौके पर पहुच गई शुरुआती दोर में तो पूलिस ने भी इनने असली आर्टियो अधिकारी समझा लगी कुछ देर की बादचीत में सारी पोल पट्टी खुल गई तासल ये तीनों फर्जी और आटी और अधिकारी बनकर वसूली कर रहे थे मामले का खुलासा होते ही पुलिस ने फर्जी और अधिकारी और उसके साथियों को दबोच लिया और उनकी कार को भी जब्द कर लिया ये खबर हमारे समधाता महें सिंसोलंकी ने कवर की है इसके बाद इस मसले पर हमारे समधाता ने सीओ मनीश चंद सोनकर से भी बात की और उनसे कारवाई के बारे में जानने की कोशिश की अज थाना महरानी पर पर सुचना प्राप्त हुई कि कुछ लोग हाईवे पर फरजी अटियो बनकर बसों से अवायद वसूली कर रहे हैं जानकरी को प्राप्त होने पर थाने दोरा तौरित कारवाई करते हुए उस संदिक लोगों को थाने पर कुस्ताचीतु लाये गया है कुस्ताची करम में अगर्म विदिक कर वे यह मंदे लाएगे अभी कुस्ताचीतु जो संदिक लागे है उन्में टोटल संगे तीन लोग है पॉलस विलहाल मामली की जांच में जूटी है और साथ ही यह भी पता लगाया जा रहा है कि आखिर इनके गिरों में और कितने लोग हैं जो इस तरह के फर्जी रैकेट चला रहे हैं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं अगर आप हमारा वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो उसे लाइक और फॉलो करें और अगर इसे आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन ज़रूर तबाएं नमस्कार